भारत में डेफ क्रिकेट का विकास अभी भी अपने प्रारंभिक चरण में है फिर भी भारतिये डेफ क्रिकेट टीम ने वो कर दिखाया जिसकी किसी को उमीद भी नहीं थी बीते 10 अक्टूबर को अजमान के मालिक स्टेडियम में टीम इंडिया ने दक्षिन अफरिका को 49 रन से हरा कर डेफ इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल टी 20 चैंपियन्स ट्रॉफी को पहली बार अपने नाम किया ये भारत के लिए एक बेहत खास प्रतियोगिता थी क्योंकि कोविट महामारी के बाद भारतिय टीम अपनी पहली विदेशी प्रतियोगिता में भाग ले रही थी टीम अपने प्रदर्शन से बेहत खुश है और भविश्य में भी देश का नाम रौशन करने के लिए प्रयासरत है जब हमने फाइनल मैच जीता और हमारे हाथ में टोफी थी उन्होंने बहुत नाम रौशन किया है इंडिया का बट कही ना कहीं एक सेग्मेंट था जो नाम बोलने सुनने वाले लोग हैं वो कभी अपनी टालेंट को दिखा नहीं पाए तो अब जब हमने ट्रोफी को जीता है तो उस चीज उस फीलिंग को मैं यह एक्सप्रेस करना चाहता हूं कि मैं खुद ही बहुत प्राउड फील कर रहा हूं कि हम जो है ट्रोफी लेकर आए हैं और इंडिया की तरफ से हमने खेला और हम ट्रोफी को यहां पर दिली में लेकर आए हैं और लोगों ने जो सपोर्ट हमें किया उसके लिए हम बहुत खुश्च है फ्यूचर में DICC की तरफ से जो भी रूल्स और रेगॉलेशन होंगे या जो भी वो प्लान या हमें टूनामेंट के शियर करेंगे और हो सकता है शायद कतर में हमारा जो है नेक्स्ट टूनामेंट हो तो उसके लिए हम प्लानिंग अभी से स्टार्ट करेंगे और मेक्शर करेंगे कि नेक्स्ट टाइम भी हम जो है ट्रोफी जीत कर ही आए अपनी भाशा को समझने के लिए एक इंटर्प्रेटर की हमेशा हमें जुरत पड़ती है तो वो इंटर्प्रेटर अगर हमारे साथ रहेगी और हमें हर चीज बताती रहेगी तो वो हमारे लिए इजी रहेगा सबकी कन्वसेशन हम समझ पाएंगे कि हमें क्या बोलना चाहते हैं जिस तरीके से कोचेस हमें टाइम टू टाइम बता रहे थे वो समझा रहे थे उसको प्रॉपर तरीके से हमें जो है एक इंटरप्रेटर ने बताया और हम अपनी जो जो कोचे हम से चाते थे हम वो बेस्ट अपना दे पाए जो कोच हमारे हैं जिस तरीके से उन्होंने हमें बॉलिंग की ट्रिक समझाई जो बैटिंग की ट्रिक समझाई वो हमारे तक पूरे अच्छे तरीके से पहुंची और इसी वज़र से हम अपना जो है बेस्ट दे पाए हैं अब ये टोफी हमारे पास आ चुकी है जिसके विज़र से हम बहुत खुश है हमारी टीम बहुत खुश है बकि और मैं सबको ठाइंक यू बोलना चाहता हूं जिन्हों ने हमें सपोर्ट किया हम बहुत प्राउड है हमारे इंडिया बहुत प्राॉड है तो वाकिए एक बहुत बड़ी उपलब्धी भारती और डैफ टीम के लिए तो खेल आज कल में फिला लिकना ही हमारी पूरी टीम को देजे इजाज़त नमस्कार